हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। हरियाणा पीजीटी भर्ती मामला, हाईकोर्ट ने खारिज की पीजीटी भर्ती को चुनौती देने वाली याचिका। पीजीटी भर्ती के ऊपर दोस्तों पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट के अंदर याचिका लगाई गई थी, जिसको कि जो ना माननीय हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया गया है। मांग क्या थी दोस्तों इसमें? सब्जेक्टिव पेपर में उत्तर लंबे लिखने होंगे या छोटे, एचपीएससी सार्वजनिक कर दे पैटर्न। एचपीएससी को दोस्तों ये भर्ती करनी है पीजीटी की। एचपीएससी की तरफ से जारी विज्ञापन में एग्जाम पैटर्न को दी गई थी चुनौती। आवेदन का समय बढ़ाया जाए, क्लर्कों की हड़ताल से नहीं बन पाए सर्टिफिकेट, वेबसाइट भी बीच में बंद रही। तो ये बहुत सारी दिक्कतें आवेदन करने के समय भी आ रही थी दोस्तों। ये होगा एग्जाम पैटर्न। तो यहाँ पे एचपीएससी ने एग्जाम पैटर्न बताया है दोस्तों। एचपीएससी ने विज्ञापन में लिखा है कि 26 अगस्त 2019 को एचपीएससी की तरफ से जारी विज्ञापन में 19 नवंबर 2022 को एचपीएससी की तरफ से जो आवेदन विज्ञापन में आवेदन किया था, उन सभी को नए सिरे से आवेदन करना होगा, मगर उन्हें उम्र, फीस और एचटेट की वैधता संबंधित विज्ञापन की कटऑफ के अनुसार माना जाएगा। इसमें एग्जाम पैटर्न भी घोषित कर दिया गया है, जिसके अनुसार स्क्रीनिंग टेस्ट 100 अंकों का होगा। पाँच विकल्प होंगे, पहले चार विकल्पों में से किसी एक को भरना होगा। अगर पांचवा विकल्प, अगर जो है ना आपने चार में से कोई भी विकल्प नहीं भरना तो पांचवा विकल्प भरना होगा। तो इसके लिए जो अगर आपने पांचवा विकल्प भी नहीं भरा, उत्तर खाली छोड़ दिया, तो जीरो पॉइंट दो पाँच अंक यानी वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग आपकी काट ली जाएगी, जबकि गलत उत्तर के लिए भी एक चौथाई अंक काटे जाएंगे। नहीं, इस एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग आपकी रहेगी। अगर दस फीसदी से ज़्यादा सवालों में पांचवा सर्किल जो नगाड़ा नहीं किया तो उम्मीदवार अयोग्य हो जाएगा। इस पेपर में न्यूनतम पच्चीस फीसदी अंक प्राप्त करने होंगे। तो यानी कि दोस्तों एक तरीके से क्वालिफाई की मैं बात करूँ तो पच्चीस फीसदी अंक चाहिए, उसके बाद आगे आपकी मेरिट बनेगी। अगर इतने अंक नहीं लेते हैं तो वैसे ही आप डिसक्वालीफाई इसमें हो जाएंगे। उसके बाद जो सब्जेक्ट नॉलेज पेपर का होगा या डेढ़ सौ अंकों का होगा, इसमें न्यूनतम पैंतीस फीसदी अंक लेने हैं। इस पेपर का वेटेज सतासी पॉइंट पाँच फीसदी होगा और दो गुना को साक्षात्कार के लिए बुलाया जाएगा। साक्षात्कार बारह पॉइंट पाँच फीसदी का होगा। अभ्यर्थियों को यूं तो इसी पैटर्न पर ऐतराज़ है, मगर अब यह ऐतराज़ अदालत ने भी खारिज कर दिया है। इसलिए उनकी मांग है कि एचपीएससी कम से कम सब्जेक्टिव पेपर का पैटर्न सार्वजनिक कर दे, ताकि सवालों के उत्तर किस तरीके से देने हैं ये स्टूडेंट्स को पता चल जाए। तो उत्तर मतलब दोस्तों ने लंबे लिखने हैं छोटे लिखने हैं, उनकी मांग भी यही है कि पैटर्न घोषित कर दे, उसी के अनुसार जो है स्टूडेंट्स जो है तैयारी कर लेंगे। उसके बाद पीजीटी भर्तियों के लिए जो आवेदन से संबंधित दोस्तों, जो आवेदन से संबंधित अट्ठाईस जून से भरे जा रहे थे, मगर काफ़ी अभ्यर्थियों ने दैनिक सवेरा को संदेश भेजकर जानकारी दी कि पिछले कई दिनों से जो दफ्तरों में क्लर्कों वगैरह की हड़ताल चल रही दोस्तों, अपना जो ना अपना मासिक मानदेय बढ़ाने के लिए तो इसके लिए जब उन्होंने बताया गया कि बहुत सारे के दस्तावेज़ नहीं बन पाए हैं तो इसलिए आवेदन का समय भी इसमें बढ़ाया जाए। पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने पीजीटी भर्ती से संबंधित हरियाणा लोक सेवा आयोग की तरफ से 24 जून को जारी विज्ञापन में चुनौती याचिका खारिज कर दी गई थी। याचिकाकर्ताओं ने याचिका में पीजीटी भर्ती की जो ना विज्ञापन के लिए जो स्क्रीनिंग टेस्ट है, इसके सब्जेक्ट नॉलेज और सब्जेक्टिव पेपर लेने के पैटर्न को चुनौती दी थी। सोमवार को हुई सुनवाई में याचिकाकर्ताओं की तरफ से दलील दी गई कि वह हाईकोर्ट की अवमानना है, क्योंकि जब पहले सुनवाई हुई थी तो उसे आधार पर इसे चुनौती दी गई थी। तो अगर एचपीएससी ने वो वापस ले ली थी, लेकिन पैटर्न जो है ना जारी नहीं किया था। तो अब जो है ना इस भर्ती की जो ये याचिका थी वो जो है ना खारिज कर दी गई है और एचपीएससी से जो बच्चों की मांग भी है कि पैटर्न जल्दी सार्वजनिक कर दे ताकि बच्चे उसी हिसाब से तैयारी कर सकें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।